मंगलवार को कॉंग्रेस कारियाले में सुरेश पचौरी का पुतला जलाया गया जिसको लेकब भाच्पा के राश्री उपाद यक्ष प्रभाध जाने का कि सुरेश पचौरी बहुत वरिष्ट नेता है मैं उनका बहुत सम्मान करता हूँ उनका पुतला जलाना गलत है, वो हारे या जीते टिकेट मिलने से पहले हर पार्टी में भहस चलती रहती है लेकिन टिकेट मिलने के बाद पार्टी के फैसले मानने चाहिए सुरेश पचोरी जी एक बहुत वरिष्ट नेता है और मैं विक्तिगत संबंधों कर भी उनको संबान देता हूँ उनका पुतला नहीं जलना चाहिए अब वो हार जाए जीत जाए टिकेट मिलने के पहले हर पार्टी में वहस होनी चाहिए टिकेट मिलने के बाद राजनेतिक बात यही रहती है दिवाली की शुपकामनाय प्रदेश वासियों को देने के साथ ही उन्होंने कहा कि हम सब महनत कर रहे हैं 11 दिसंबर के बाद हम पठा के फोड़ेंगे पूरे मद्धिप्रदेश वासियों को और आप सभी को दीपावली के इस मंगल पर पर राश्टी पर पर मैं अपनी और से और अपनी पार्टी की और से बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ 11 दिसंबर हम सब महनत कर रहे हैं 11 दिसंबर को फटा के पोड़ेंगे चौती बार बोपाल से EMS चीवी के लिए कैमरा पर से नितिन मालवी के साथ राम पवार के रिपोच